तो फ्रेंड्स मेरा नाम है सुरज और आपका फिर से सोगत करतो हमारे चाइनल सुरज के एक्सपेरिमेंट में इस वीडियो में दिखाएगा एक्सपेरिमेंट घर पे ट्रायने पर यह खतर ना को सकता है तो फ्रेंट्स वीडियो में दिखने वाली चीज है पोटेशियम नाइट्रेड और इसे कहां से खरीदना है यह मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा इसलिए आपको यह वीडियो पूरी दिखनी पड़ेंगी क्योंकि आखरी में मैं शुगर रॉकेट फ्यूल की टेस्टिंग करके बताऊंगा दोस्तों यह है पोटेशियम नाइट्रेड और इसे हम किसी भी कीराने शौप से खरीच सकते हैं इसका हिंदी नाम है कलमी सोड एक बार फिन से सुन लेजिए इसका हिंदी नाम है कलमी सोड लेकिन यह ऐसे ही यूज में नहीं आएंगा इसके लिए पहले इसे बारिक करना पड़ेगा, कुछ इस तरह जिस तरह वीडियो में दिखाया गया है, लेकिन आप आपकी इसरफ से भी इसे कुड़ सकते हैं, किसि का नाम लेके, मजा कर रहा हूँ दोस्तों, दोस्तों इसे इस तरह करने के बाद हमें एक बार फिर से मिक् मिक्सिक किस तरह चलानी है दोस्तो ये मैं आपको अभी दिखाता हूँ पोटाशियम नैट्रेट पिस्ते वक्त शुगर का इस्तेमाल ना करें दोस्तो ये बहुत ही जोलनसिल पदारता है दोनों एक साथ ना पिसे ये जोलनसिल पदारता है दोस्तो इसलिए मिक्सिक को थोड़ा थोड़ा चला के हमें इसका पाउडर बनाना हुगा पीशने के बाद बहतरिन रिजल्ड के लिए हमें थोड़ी देर पाउडर को धूप में रखना पड़ेगा बाद में हम इसकी टेस्टिंग करेंगे शुगर रोकट फ्यूल बनाने के लिए हमें शुगर लेनी पड़ेगी शुगर पाउडर ये जो घर पे बनाई हुए है ये 35% लेना पड़ेगा इसके बाद पोटाशियम नाइट्रेट 65% दोनों पाउडर को एक साथ मिलाकर धीरे धीरे मिक्स करें अभी दोस्तों हम इसके टेस्टिंग करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज एक लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो सब्सक्राइब भी कर दीजें एक साथ जढ़ गए कि मागक। जह गग प्रेवफ कि मैं खश्सू नहीं खायART तो दोस्तों यही ता आज का वीडियो वीडियो अगर आप पो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करके सब्सक्राइब भी कर दिजिए तो चलो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में